आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम Himanshu Tiwari है। क्या आपने नेल्सन मंडेला का नाम सुना है? बिल्कुल आपने सुना होगा, लेकिन शायद आपको पता नहीं होगा कि उन्होंने कितनी पीड़ा सही अपने जीवन में। 27 साल जेल में पड़े रहे, कोई फायदा नहीं हुआ, कितना ज्यादा उनको कष्ट सहना पड़ा। मैं उसी के बारे में आपको बताता हूं और कैसे नेल्सन मंडेला नेल्सन मंडेला बने, उनकी साइकोलॉजी कैसे बनी, उनका माइंड इतना स्ट्रांग कैसे हुआ कि प्रेसिडेंट बने, इन सब के बारे में बात करूंगा। सबसे पहले मैं बता दूं, जितने भी लोग महान हुए हैं, एक खासियत आपको सब में मिलेगी, अ लॉट ऑफ पेन, दर्द। कहते हैं ना यार कि हीरा जितना ज्यादा रगड़ खाता है उतना ही ज्यादा चमकता है, वैसा इन सर्वश्रेष्ठ लोगों के साथ है। नेल्सन मंडेला को साउथ अफ्रीका का गांधी कहा जाता है। उन्होंने वहां फैले अश्वेत लोगों के खिलाफ जो भेदभाव है उसके खिलाफ उन्होंने लड़ाई लड़ी। उनका बस इतना कहना था कि यार हमारे साथ भी अच्छे से व्यवहार करो, मानवतापूर्ण व्यवहार करो। लेकिन ये वो समय था जब लोगों के रंगों के अनुसार उनके साथ व्यवहार किया जाता था, उनकी बुद्धि और उनके ज्ञान के अनुसार नहीं। बहुत मुश्किल आई उन्हें, और इसी विरोध के कारण वो उस समय बहुत कम उम्र थी, बहुत उनके अंदर जोश था, युवा थे, उनको जेल के अंदर डाल दिया गया 27 साल के लिए। और 27 साल जेल में रहे, उनके साथ कैसा ट्रीटमेंट हुआ मैं बताता हूं। उनके साथ इतना दुर्व्यवहार किया गया, उसका कोई सीमा नहीं। मंडेला जिस जेल में रखे गए उसका कमरा इतना छोटा था, इतना छोटा था कि वहां सोते नहीं बनता था उनसे। उसमें कोई भी एक छोटी सी टेबल रखी गई थी जिसमें कैदी झुक के लिख सकता था। अपनी कैद के पहले साल में मंडेला को फुल पैंट पहनने की इजाजत नहीं थी, बजाय वहां की ठंडी जमा देने वाली होती थी। रॉबेन आइलैंड, जहां 18 साल उन्होंने साउथ अफ्रीका में बिताए, वहां की बात कर रहा हूं। कपड़े नहीं दिए जाते थे, चड्डा पहनते थे, चड्डा लिख, लिखते नहीं बनता था, वो एक टेबल मिलती थी उसी में लिखते थे। और सुनिए, जब वे स्नान करते तो पहरेदार उन्हें नग्न देखते, उन्हें नीचा दिखाने की एक बहुत ही घटिया कोशिश, लेकिन वे हिम्मत नहीं हारे। उन्हें जानवरों से बदतर भोजन दिया जाता, पत्नी पुत्र के पत्र नहीं दिए जाते, फाड़ दिए जाते, जो वो पत्र लिखते वो भी नहीं दिए जाते। और मैं पढ़ रहा था फाइव एम क्लब बुक में कि उन्हें सबसे ज्यादा दुख तब लगा जब उन्हें अपने बड़े पुत्र की अंत्येष्टि में नहीं जाने दिया, जिसका कार एक्सीडेंट के कारण मौत हो गया था। देख रहे हैं कितना ज्यादा पेन सफर करना पड़ा।
नेल्सन मंडेला जब जेल में थे तो तपती धूप में दस साल तक उन्होंने चूने ढोने का काम किया। और मैं आपको बताऊं कि एक बार उन्हें कब्र खोदने को कहा गया। बहुत ही मार्मिक घटना है, गौर से सुनिएगा। एक बार उन्हें कब्र खोदने को कहा गया और बोला गया कि सो जाओ इसी में। उन्हें लगा कि अब मृत्यु आ गई है। तभी पहरेदारों ने क्या किया कि उन्होंने पेंटों की जिप सरकाई, मतलब चैन, और उनके ऊपर पेशाब कर दी। कितना अमानवीय, सामने वाले को इंसान ही नहीं समझा जाता था उस समय। किसी का भी विश्वास तोड़ने के लिए काफी था ये, कोई जान दे सकता था। लेकिन फिर भी मंडेला तो मंडेला है ना। उनकी जीवनी लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम गुप्त रूप से गाड़ दी गई, उसको हटा दिया गया, खत्म, सारी मेहनत खत्म। लेकिन वो करते क्या थे इन सब के बावजूद, सुनिए। सुबह उठकर 45 मिनट एक ही जगह पर दौड़ते थे, एक ही जगह पर, चूंकि स्थान नहीं था तो एक ही जगह पर दौड़ते थे। उठक बैठक लगाते थे, हंड्रेड फिंगर टिप्स पुशअप करते थे, मतलब अंगुली से। और उन्होंने जितनी ज्यादा बुक्स पढ़ी जेल में उतनी ज्यादा उन्होंने कभी नहीं पढ़ी। वो आए तो थे एक लड़ाकू युवा क्रोधी स्वभाव के, लेकिन जेल में उन्हें महापुरुष बना के छोड़ा। और जब वो जेल से निकले तो एक महापुरुष बन चुके थे। वो कहते हैं ना कि जो गया था वो कोई और था और जो निकला है वो कोई और है। इस प्रकार भले ही उनके साथ बहुत बुरा व्यवहार हुआ, लेकिन एक बार जब उन्होंने जेल छोड़ा, उन्होंने सबको क्षमा कर दिया। अब क्या किया जेल छोड़ने के बाद, सुनिए, जो उन्होंने जेल में सहन किया उसी ने उन्हें शक्ति दी और एक महान नेता बनाया। ये तो मानना चाहिए हमें। जब उन्हें छोड़ा गया, उन्होंने जो विपक्षी था, जिसने उन्हें जेल भिजवाया था, उसको जब प्रेसिडेंट बने तो उन्होंने डिनर पे बुलाया। और जो वहां पे सैनिक थे, जो सिपाही थे, उनके साथ बुरा बर्ताव करते थे, उन सबको उन्होंने अपने प्रेसिडेंट बनने पर उनको न्योता दिया था। कितना विशाल हृदय होगा नेल्सन मंडेला का यार, सोचने लायक है। ऐसे लोग की विचारधारा, ऐसे लोग की साइकोलॉजी, जब मैं पढ़ता था मेरे रोंगटे खड़े हो गए कि इतना भी विनम्र कैसे हो सकता है कोई। इनह्यूमन एक्ट हो रहा है, उनके साथ दुराचार हो रहा है, फिर भी वो आदमी सह रहा है और खुश है, और फिर उन्हीं की मदद कर रहा है, सेवा कर रहा है, उनके साथ जुड़ा हुआ है। Amazing, amazing man. Madiba कहते हैं, नेल्सन मंडेला को मदीबा भी कहा जाता है। मदीबा कहते हैं कि जब मैं गेट के बाहर जा रहा था जेल से, तो आजादी की ओर जाने वाला था। यदि मैं अपने घृणा व कड़वाहट को न छोड़ूं, माफ न करूंगा, तो मैं कैद में ही रहूंगा। मतलब यहाँ पे मेंटली फ्री होने की बात कही जा रही है। अगर मेरे मेंटल में ये है कि मैं सामने वाले को उससे, जब मैं प्रेसिडेंट बन जाऊंगा तो उसको मैं दंड दूंगा, उसको मैं जेल में भिजवा दूंगा। तो मेरे अंदर यार कहीं ना कहीं मैं कैद में ही हूं उस घटना के। इस कैद से छूटने का नाम उन्होंने दिया कि मैंने उन्हें माफ कर दिया, अब मुझे कोई गिल्ट नहीं है, जो भी हुआ सब खत्म। और इसी के कारण वो इतने महान बन पाए। तो मुझे ऐसा लगता है कि नेल्सन मंडेला से हमें काइंडनेस, फॉरगिवनेस और इंटरनल स्ट्रेंथ सीखने को मिलती है, एक स्ट्रांग बिलीफ सिस्टम अपने लक्ष्य के लिए, और उन्होंने लक्ष्य पाया और वो सफल हुए। तो I think ये एपिसोड आपके बहुत काम का होगा। तो ऐसे ही साइकोलॉजी बेस्ड वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर कर दीजिए ताकि और लोगों तक ये बात पहुंच सके। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।